हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है। मेरा नाम है Janisar Akhtar, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Game of Electrons पर। तो बच्चों काफी दिनों बाद आया हूं, लेकिन एक मजेदार सीरीज लेकर के आ रहा हूं और मैं इस सीरीज में आपको चैप्टर वाइज सारे फॉर्मूलेज कराने वाला हूं, इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज, राइट। तो हम कोई भी चैप्टर पढ़ेंगे यहाँ पर तो उनके सारे फॉर्मूलेज एक जगह सम अप करेंगे। This will help you in your examination, be it CBSE, be it your competitive exams, right. तो उसमें आपको मदद मिलेगी कि एक जगह सब कुछ लिखा हुआ मिल जाएगा और आप मेरे साथ साथ भी अपना रिवाइज कर सकते हैं। ऑब्वियसली जो स्टूडेंट इन चैप्टर को पहले पढ़ चुके होंगे they can recall the formulas along with me. मैं जैसे जैसे लिखूंगा आप भी इन चीजों को रिकॉल कर पाएंगे and this will help you in your preparation, right. तो चलिए आइए शुरू करते हैं। पहला चैप्टर जो मैं उठा रहा हूं यहाँ पर वो है आपका solid state, ठीक है। solid state से शुरू कर रहे हैं। देखिए solid state में जो इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेज हैं वो कौन कौन से देखते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे यहाँ पर क्यूबिक यूनिट सेल, और क्यूबिक यूनिट सेल के बारे में हमें यह बताया गया है कि क्यूबिक यूनिट सेल बेसिकली तीन तरह के हो सकते हैं, simple cubic, body centred cubic और फेस सेंटर्ड क्यूबिक। ये तीन तरह के हमारे पास क्यूबिक यूनिट सेल हो जाएंगे। आइए चलिए देखते हैं। सबसे पहले एक डेटा बता देता हूं आपको कि क्यूब के अंदर कुछ बातें आपको पता होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए ये हमारे पास क्यूब है, क्यूब बना लेता हूं मैं। तो इस क्यूब के अंदर अगर मान ले कि हमारा एज लेंथ ए है, एज लेंथ ए है, तो दो तीन पैरामीटर्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, ठीक है जी। एज लेंथ ए मान लिया मैंने। तो सबसे पहले कोई भी फेस डायगोनल निकाल लो, कोई भी फेस डायगोनल निकाल लो, तो फेस डायगोनल की लेंथ कितनी होती है आपको भी पता है, √2 है, पाइथागोरस लगा देंगे हम लोग, ठीक है ना। अच्छा, कोई बॉडी डायगोनल की लेंथ पूछता है, जैसे मैंने ये वाला बॉडी डायगोनल उठा लिया यहाँ पर, बॉडी डायगोनल की कोई लेंथ पूछता है, इसकी वैल्यू कितनी होती है, √3 है। तो ये तीन पैरामीटर्स पहले तो पता होने चाहिए। एज लेंथ ए है तो फेस डायगोनल √2a है और बॉडी डायगोनल √3a है, राइट। अच्छा, क्यों बताया ये सब अभी आपको थोड़ी देर में समझ आ जाएगा। अच्छा, अब हम अगर बात करते हैं types of cubic unit cell, types of cubic unit cell, तो हमारे पास तीन तरह के यूनिट सेल होंगे। पहला सिंपल क्यूबिक जिसको एससीसी बोलते हैं, दूसरा बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक जिसको बीसीसी बोलते हैं, तीसरा फेस सेंटर्ड क्यूबिक जिसका एक और नाम है cubic close packed structure CCP। ये तीन बातें क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। अब इनकी पूरी एनालिसिस करेंगे, पार्टिकल्स कहाँ लोकेटेड हैं, ठीक है ना, कितने पार्टिकल्स पर यूनिट सेल होते हैं, डेंसिटी कैसे निकालते हैं, वगैरह वगैरह। तो चलिए आइए हम एक टैबुलर फॉर्म में ही आगे बढ़ लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए हमारे पास यहाँ पर एससीसी यूनिट सेल है, तो सबसे पहला कॉलम बना रहा हूं मैं यूनिट सेल कौन सा, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि पार्टिकल्स कहाँ लोकेटेड है, जिन पोजीशंस पर पार्टिकल लोकेटेड है तो उसको हम लोग लैटिस पॉइंट बोलते हैं, ठीक है ना। तो I am writing here lattice points, कि हम लैटिस पॉइंट्स डिस्कस कर लेंगे, पार्टिकल्स का लैटिस पॉइंट क्या क्या है।
फिर हम यहां पर निकालेंगे Z, effective number of particles। हाँ, एक बात रिवाइज करा देता हूँ, कॉर्नर पर अगर पार्टिकल रखा होगा तो उसका 1/8 फ्रैक्शन अपने यूनिट सेल में आता है, ठीक है, मतलब 12.5% हिस्सा उसका अपने यूनिट सेल में आएगा। अगर हमारे पास फेस सेंटर पर पार्टिकल रखा गया है तो उसका हाफ पोर्शन अपने यूनिट सेल में आएगा, हाफ बराबर के यूनिट सेल में आएगा, मतलब 50% आएगा। अगर हम एजेस पर रख दें, एजेस पर, तो 1/4 आता है। कॉन्ट्रीब्यूशन की बात हो गई है, मैं यहाँ पर लिख भी दूंगा, ठीक है ना। आइए चलिए कॉन्ट्रीब्यूशन लिख ही लेते हैं पहले, ठीक है। Contribution per unit cell, contribution per unit cell, per unit cell contribution क्या है ये देखने जा रहे हैं हम लोग, ठीक है जी। अच्छा, अगर मैंने रख दिया कॉर्नर पर तो कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन होता है बच्चों 1/8। अगर मैंने रख दिया फेस सेंटर पर तो फेस सेंटर का कंट्रीब्यूशन होता है 1/2। अगर मैंने एज पर रख दिया है, एज का कंट्रीब्यूशन होता है 1/4। और बॉडी सेंटर पर रख दिया अगर बीचों बीच तो उसका पूरा का पूरा हिस्सा आ जाएगा। तो बॉडी सेंटर पर अगर मैंने रख दिया तो उसका पूरा हिस्सा अपने यूनिट सेल में आ जाएगा और बराबर के यूनिट सेल में उसका कोई भी हिस्सा नहीं जाएगा। तो बॉडी सेंटर पर कंट्रीब्यूशन होता है 1। ये कंट्रीब्यूशन जानना जरूरी है ताकि हम effective number of particles per unit cell निकाल लें। <laughs> ये जुगाड़ कर दिया। ओके, तो अब हम different types of unit cell में ये सारी बातें लिखने जा रहे हैं। कंट्रीब्यूशन निकाल लेंगे, effective number of particle, Z का मतलब होता है इफेक्टिव नंबर ऑफ पार्टिकल। आप मेरे साथ रिवाइज कर रहे हैं इस वक्त, आपने ये चैप्टर पढ़ा है, ये उन बच्चों के लिए है जिनको एक क्विक रिवीजन चाहिए, क्विक फॉर्मुलेज चाहिए एक जगह, ठीक है जी। देखिए सिंपल क्यूबिक की बात करें एससीसी, तो एससीसी में लैटिस पॉइंट्स होते हैं all 8 corners. Simple cubic unit cell में पार्टिकल सारे 8 कॉर्नर पर होते हैं। दूसरा होता है आपका BCC, body centred cubic. Body centred cubic में पार्टिकल आठों कॉर्नर पर भी होगा और एक बॉडी के सेंटर पे होगा, एक बीचों बीच भी होगा, सही है ना। तो यहां पर होंगे all 8 corners, all 8 corners, cube के अंदर तो 8 ही कॉर्नर होते हैं, plus one body centre, one body centre, body centre पर भी पार्टिकल रखा होगा। तीसरा एफसीसी, एफसीसी में सारे 8 कॉर्नर पर होगा, इसके अलावा सभी फेस के सेंटर पे होंगे। कितने फेसेस होते हैं भाई क्यूब में? 6 फेसेस हैं, सभी 6 फेस के सेंटर पर भी पार्टिकल रखा होगा। तो we can write here कि हमारे पास आठों कॉर्नर पर पार्टिकल रखे होंगे, प्लस 6 फेस सेंटर्स पर भी पार्टिकल्स रखे हुए होंगे, है ना, 6 फेस सेंटर्स पर भी पार्टिकल रखे होंगे। Now we are talking about Z। Z का मतलब होता है इफेक्टिव नंबर ऑफ पार्टिकल, कि इफेक्टिवली कितने पार्टिकल आ रहे हैं एक यूनिट सेल के अंदर। कैसे निकालेंगे? हम देखेंगे कि लोकेशन क्या है, उनको उनके कॉन्ट्रीब्यूशन से मल्टीप्लाई करके इफेक्टिव निकाल लेंगे। जैसे मैं बताऊं, 8 कॉर्नर पर पार्टिकल रखे होंगे, लेकिन उन आठों कॉर्नर का केवल 1/8 हिस्सा ही तो अपने यूनिट सेल के अंदर आया, तो 8 इंटू 1/8 टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन का पता चल जाएगा भाई। कैसे निकाला मैंने? 8 कॉर्नर पर और कॉन्ट्रीब्यूशन कितना 1/8, तो इफेक्टिवली एक पार्टिकल रखा हुआ है यूनिट सेल के अंदर। समझ गए मेरी बात? नेक्स्ट, यहाँ 8 कॉर्नर पर है, उनका हिस्सा 1/8, एक बॉडी सेंटर पर रखा हुआ है, उसका तो टोटल हिस्सा ही अपने यूनिट सेल के अंदर आया होगा, तो एक बॉडी सेंटर वाला उसका हिस्सा पूरा का पूरा 1 जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा 2, तो इफेक्टिवली यहाँ पर 2 पार्टिकल होते हैं, सही है। एफसीसी के अंदर पार्टिकल कहाँ है? 8 कॉर्नर पर, हिस्सा कितना होता है, कंट्रीब्यूशन कितना होता है 1/8। इसके अलावा कहाँ रखे गए? फेस के सेंटर पर, फेस के सेंटर का कंट्रीब्यूशन कितना है? हाफ, तो 6 फेस मल्टीप्लाइड बाई हाफ ये हो जाएगा 1 + 3 बोले तो 4, तो यहाँ पर 4 पार्टिकल होते हैं, 4 पार्टिकल। चले आगे, ओके, अब इसके बाद हम एक कॉलम ले रहे हैं, relation between A and R, relation between A and R, edge length and radius of particle. Edge length और रेडियस का रिलेशन तब मिलेगा जब आपको ये पता हो जाए कि किसी भी यूनिट सेल के अंदर पार्टिकल्स कौन से लाइन के अलोंग टच करते हैं। ठीक है, तो चूंकि ये क्विक शॉट है तो आपको बता देता हूं, सिंपल क्यूबिक में पार्टिकल एज के अलोंग टच करते हैं, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में बॉडी डायगोनल के अलोंग तीन पार्टिकल टच करते हैं। ठीक है, और फेस डायगोनल के अलोंग फेस सेंटर्ड क्यूबिक में तीन पार्टिकल टच करेंगे, क्योंकि देखो अगर ये एफसीसी अरेंजमेंट है तो एक पार्टिकल यहां पर है, एक पार्टिकल यहां पर है, एक पार्टिकल यहां पर, तीन पार्टिकल टच करेंगे। और एक बात को दिमाग में बैठा लो कि अगर तीन पार्टिकल टच करेंगे तो एक के कॉर्नर से दूसरे के कॉर्नर तक, मतलब एक के सेंटर से दूसरे के सेंटर तक की दूरी 4R होती है, 4R होती है। इसका डायमीटर, इसका रेडियस, इसका रेडियस 4R, तीन पार्टिकल टच करेंगे तो। बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में भी एक पार्टिकल यहां रखा हुआ है, एक पार्टिकल यहां रखा हुआ है, एक पार्टिकल यहां, ये तीनों टच करते हैं तो 4R तो ये डिस्टेंस होगा ही, ये टोटल डिस्टेंस 4R होगा। एज सिंपल क्यूबिक के अंदर एज सेंटर के अलोंग दो पार्टिकल टच करते हैं, एक यहां पर रखा हुआ और एक यहां पर रखा हुआ। अगर दो पार्टिकल टच करेंगे, दो पार्टिकल अगर टच करेंगे तो सेंटर से सेंटर की दूरी 2R होती है। अब रिलेशन समझना मैंने कैसे निकाला। सिंपल क्यूबिक में किस लाइन के अलोंग टच हो रहा है? एज के अलोंग। एज की लेंथ कितनी है? ए, मैंने वो लिख दिया। बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में किस लाइन के अलोंग टच हो रहा है? बॉडी डायगोनल। इसकी लेंथ कितनी है? √3 है, ये भी लिख दिया मैंने। फेस सेंटर्ड क्यूबिक में किस लाइन के अलोंग पार्टिकल टच कर रहे हैं? फेस डायगोनल। उसकी लेंथ कितनी होती है? √2 है, ये भी लिख दिया। अब कितने पार्टिकल टच कर रहे हैं उससे हम रेडियस का पता लगा लेंगे। अगर तीन पार्टिकल टच कर रहे हैं तो 4R, तीन पार्टिकल टच कर रहे हैं तो 4R, दो पार्टिकल टच कर रहे हैं तो 2R। ठीक है ना। तो यहां पर सिंपल क्यूबिक में दो ही पार्टिकल टच कर रहे हैं कॉर्नर वाले, तो A will be equal to 2R। BCC arrangement में तीन पार्टिकल टच कर रहे हैं तो तीन पार्टिकल टच करेंगे तो 4R। इसके अंदर भी तीन पार्टिकल टच कर रहे हैं तो √2A is equal to 4R। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, A is equal to 2√2R। मेरे ख्याल से ये बात समझ आ रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, एक बार इसको देखिए। ठीक है बच्चों, अब हम ये सीखने जा रहे हैं कि volume परसेंटेज कैसे निकालते हैं या packing efficiency कैसे निकालते हैं। हम इसके अंदर ये निकालने जा रहे हैं कि packing efficiency of the solid क्या है। packing efficiency का मतलब कितना volume पार्टिकल्स ने ऑक्यूपाई किया, कितना volume यूनिट सेल में अवेलेबल है, डिवाइडेड बाय 100। आइए चलिए देखते हैं। मैं इस कॉलम को बिठा रहा हूँ, ये तीन कॉलम, ठीक है, और इसी में हम ऐड करेंगे नेक्स्ट। देखो भाई, ओके, तो हमने ये सीखा कि z की वैल्यू क्या क्या थी। इसके अंदर 8 कॉर्नर पर 8 into 1/8 1, BCC में कितने 8 कॉर्नर पर 8 into 1/8 और एक बॉडी सेंटर पर, तो 1 + 1 2। और FCC में कितने होते हैं, 8 कॉर्नर वाले 8 into 1/8 और सभी 6 फेस पर का आधा, तो 6 into half, तो 1 + 3 that is 4। ये तो लिख लिया था। मतलब कितना volume ऑक्यूपाइड हुआ है पार्टिकल्स द्वारा।
Volume occupied by the particles, volume occupied by the particles, particles ने कितना volume ऑक्यूपाई किया, इनको स्फेरिकल मानना है, ऑफ रेडियस are. तो एक पार्टिकल आया तो एक पार्टिकल का टोटल volume 1 into 4/3 pi r cube, ये volume हो जाएगा इसका। यहां पर दो पार्टिकल हैं तो इनका टोटल volume जो ऑक्यूपाई हुआ है 2 into 4/3 pi r cube, ठीक है। यहां पर चार हैं तो it is 4 into 4/3 pi r cube, इतना इतना volume तो ऑक्यूपाई हुआ है भाई, ठीक है ना। और टोटल यूनिट सेल का volume कितना है, तो यूनिट सेल कैसा है, क्यूबिक, और क्यूब का volume कितना होता है, ए क्यूब होता है, ए क्यूब होता है, सही है ना। तो volume of the unit cell निकाल रहा हूं मैं, volume of the unit cell, volume of the unit cell हर बार तो ए क्यूब ही होगा, नो डाउट ए क्यूब होगा। Volume of the unit cell will be equals to a cube. पर दिक्कत की बात यह है ना कि हमें इसको रेडियस के टर्म में लिखना है। अभी अभी रेडियस का रिलेशन लिखा था, याद करो मेरे साथ, सिंपल क्यूबिक में a equals to 2r था, बॉडी सेंटर्ड में √3a is equals to 4r था, फेस सेंटर्ड क्यूबिक में √2a is equals to 4r था, इसमें √3a 4r था, इसमें √2a 4r था। आओ चलो a के जगह पर हम r के टर्म में लिखने जा रहे हैं, तो a का क्यूब 2r का होल क्यूब हो जाएगा, मतलब 8r cube हो जाएगा। यहां a के क्यूब का मतलब हो जाएगा 4r upon √3 का होल क्यूब। समझिए बात को, समझिए, जो बच्चे इस चैप्टर को कहीं ना कहीं पढ़े हैं उन्हीं को ये चीजें समझ आएंगी और बहुत जल्दी समझ आ जाएंगी, ठीक है ना। क्विक शॉर्ट वीडियो है जिसमें मैं कोशिश करूं सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेस को एक जगह ले आऊं, ठीक है ना। ए का क्यूब लिया हमने, 4r upon √3 का होल क्यूब ले लिया, तो ये कितना हो जाएगा 64r cube upon 3 √3, ठीक है। यहाँ ए का क्यूब करना है, एफसीसी के लिए ए और आर का रिलेशन है √2 equals to 4r, जिसका मतलब a equals to 2 √2r भी होता है। तो मैं 2 √2r का होल क्यूब लिख रहा हूं, कितना हो जाएगी 16 √2 r cube, check कर लो, सही है, 16 √2 r cube. तो ये हमने निकाल लिया है कितना volume कवर हुआ, कितना volume यूनिट सेल का था। इनको डिवाइड कर दोगे तो पैकिंग फ्रैक्शन मिलेगा, इनको डिवाइड कर दोगे तो पैकिंग फ्रैक्शन मिल जाएगा, ठीक है जी। आइए पैकिंग फ्रैक्शन भी देखने जा रहे हैं, एक बार फोटो लीजिए ताकि मैं यहीं पर एक कॉलम बना लूं पैकिंग फ्रैक्शन का। चलिए ठीक है, अब देखो पैकिंग फ्रैक्शन का हम यहाँ पर कॉलम बना रहे हैं, ओके, यहीं पर काम हो जाएगा अपना पैकिंग फ्रैक्शन। अभी डेटा सामने रख रहा हूं ताकि हम लोग निकाल सकें इसको। तो पैकिंग फ्रैक्शन की बात हो रही है, इसको शिफ्ट कर रहा हूं यहाँ पर यूनिट सेल, और यहां पर हम लिख रहे हैं पैकिंग फ्रैक्शन। पैकिंग फ्रैक्शन का मतलब होता है volume occupied by the particle divided by the volume of the unit cell. कितना volume ऑक्यूपाई हुआ है, 4/3 पाई are cube. कितना यूनिट सेल का volume है, 8r cube. इसको सॉल्व कर दो, आर क्यूब से आर क्यूब उड़ जाएगा, 4 से ये दो बार में जाएगा, पाई अपॉन 6 आ जाएगा पैकिंग फ्रैक्शन। ये पाई के टर्म में NEET में कई बार सवाल आया हुआ है, पैकिंग फ्रैक्शन पाई के टर्म में कई बार पूछा गया है, समझे। अच्छा, यहां पर अगर पूछा जाए पैकिंग फ्रैक्शन तो भाई कितना volume ऑक्यूपाई हुआ है, 8/3 पाई are cube.
8 by 3 pi r cube. कितना volume यूनिट सेल ने दिया? 64 r cube upon 3 √3। R cube से आर क्यूब उड़ा दो, 8 से 8 उड़ा दो और 3 से 3 उड़ा दो, कितना हो गया ये? Pi upon √3 pi upon 8। ये √3 ऊपर चला जाएगा और ये 8 नीचे आ जाएगा, √3 pi upon 8। This will be the packing fraction. Last वाले में पैकिंग फ्रैक्शन देखिए कैसे निकलेगा। ये कितना volume ऑक्यूपाई हुआ है? 16 पाई आर क्यूब अपॉन 3। कितना volume यूनिट सेल ने दिया है? 16 √2 r cube. R cube से आर क्यूब उड़ा दिया, 16 से 16 उड़ा दिया, ये हो गया पाई अपॉन 3 √2। ये सारे वैल्यूज हैं पैकिंग फ्रैक्शन के। वॉइड फ्रैक्शन पूछेगा तो एक में से घटा देना इन चीजों को, सही है। अब हमें निकालना है packing efficiency. Packing efficiency निकालने के लिए पैकिंग फ्रैक्शन को 100 से करना होता है मल्टीप्लाई। आइए चलिए मल्टीप्लाई कर लेते हैं। देखिए वैसे तो परसेंटेज के टर्म में सबने रटा हुआ है, 52.4, 68, 74, ये सबने रटा होता है, लेकिन पूछा ऐसे जाता है पाई के टर्म में कंपटीशन में खास करके, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, है ना। आइए चलिए हम देख रहे हैं packing efficiency. Packing efficiency, packing efficiency पूछा हमसे, तो हमें क्या करना है? 100 से कर देना है मल्टीप्लाई, 100 से कर देना है मल्टीप्लाई। पाई बाई 6 मल्टीप्लाइड बाई 100, जिसको आप 50 पाई बाई 3 भी लिख सकते हैं। पाई की वैल्यू रख दीजिए 3.14, सॉल्व कर दीजिए, आ गया ये 52.4%, 52.4%। ठीक है जी। हाँ, पाई के टर्म में भी हमने लिख लिया और वैसे भी लिख दिया, सही है। अच्छा, यहाँ पर packing efficiency निकालने का मतलब है पैकिंग फ्रैक्शन को 100 से कर दो मल्टीप्लाई, 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 4 से ये जाएगा 25, 4 से जाएगा 2, तो ये कितना हो गया 25 √3 पाई बटे में 2। इसको सॉल्व करेंगे ये एग्जैक्टली आएगा 68%। ठीक है, यहां पर अगर हम लोग देखें तो ये कितना हो गया पाई अपॉन 3 √2, मल्टीप्लाई कर दिया इसको किससे, 100 से, सॉल्व कीजिए इसको भी, ये आ जाएगा आपका 74%। अच्छा, अगर आपको packing efficiency पता है तो आपको ये पता है कि कितना स्पेस इस यूनिट सेल में पार्टिकल्स ने ऑक्यूपाई कर लिया, कितना परसेंट स्पेस कवर कर लिया है। तो 100 में से घटा दो तो आपको मिलेगा कितना वॉइड परसेंटेज है, कितना खाली जगह रह गया। आओ चलो वॉइड परसेंटेज निकालते हैं बच्चों। वॉइड परसेंटेज निकालने के लिए क्या करना है हमें, 100 में से इस वैल्यू को घटाना है। 100 में से 52.4 गया, कितना हो जाएगा 47.6, 46.6%, 47.6%। यहां पर कितना परसेंट खाली जगह रह गया, 100 में से 68 घटा दो, 32% खाली जगह रह गया भाई। 74% अगर कवर हो गया तो 26% खाली जगह रह गया। बोलो ये बात तो समझ आ रही है ना। So this was all about unit cell, cubic unit cell. हमने क्या क्या पढ़ लिया है, क्यूबिक यूनिट सेल कितने तरह के होते हैं हमने देख लिया तीन तरह के, एससीसी, बीसीसी, एफसीसी, जिसको सीसीपी भी बोलते हैं। फिर हमने क्या सीखा कि भैया अलग अलग पोजीशन का कंट्रीब्यूशन कितना होता है। कॉर्नर पे रखोगे तो 1/8 हिस्सा यूनिट सेल में आएगा, एज पे रखोगे 1/4 हिस्सा आएगा, मतलब 25% volume ही आएगा एक पार्टिकल का, सही है ना। फेस सेंटर पे रखोगे तो आधा फ्रैक्शन अपने यूनिट सेल में आएगा, मतलब 50% उसका volume अपने यूनिट सेल में आएगा। बॉडी सेंटर पर रखोगे तो पूरा का पूरा हिस्सा ही आ जाएगा, सही है। फिर इसके बाद हमने क्या क्या पढ़ लिया कि कॉन्ट्रीब्यूशन कितना है पर यूनिट सेल, एक यूनिट सेल के अंदर कितने पार्टिकल हैं। तो एससीसी में हमने देखा 8 इंटू 1/8 मतलब 1, बीसीसी में देखा 8 into 1/8 plus 1 into 1 that is 2, और एफसीसी में हमने देखा 8 into 1/8 plus 6 into half that is 4। तो इतने पार्टिकल हो गए। अच्छा, जहां पर पार्टिकल ज्यादा होते हैं वहां पर packing efficiency भी ज्यादा होती है, तो क्लियरली packing efficiency सबसे ज्यादा एफसीसी में है और सबसे कम SCC में, सिंपल क्यूबिक में। एक बात और बताना चाहूंगा, coordination number if you know, यहां पर आएगा 6, यहां आएगा 8 और यहां आएगा 12, ये तीन नंबर है coordination number. This is first coordination number. हालांकि कॉम्पिटिटिव लेवल पर हम क्लास में ये भी सिखाते हैं सेकंड और थर्ड और फोर्थ कोऑर्डिनेशन नंबर कैसे निकालते हैं। I hope ये बात समझ आ गई होगी। सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल सब कुछ पढ़ लिया हमने क्यूबिक यूनिट सेल के बारे में। एक चीज और बच्चों, एक फॉर्मूला और आ जाता है density of the unit cell निकालने का। मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ कि चूंकि हम क्विक शॉर्ट पढ़ रहे हैं और हमें फॉर्मुलेज ही कवर अप कर रहे थे, बट यहाँ पर मैंने थोड़ा बहुत एक्सप्लेनेशन भी किया अपनी तरफ से। डेंसिटी निकालने का फॉर्मूला होता है Zm upon NA A cube, Zm upon NA cube. Z का मतलब हो गया इफेक्टिव नंबर ऑफ पार्टिकल, जो कि SCC के लिए 1, BCC के लिए 2, FCC के लिए 4 है। M मतलब हो गया उसका मास, अगर वो आयनिक कंपाउंड है तो उसका मोलर मास रख देना, NaCl हो गया तो 58.5 रख देना। अगर ये मेटालिक सॉलिड है जैसे आयरन, तो आयरन का मास रख देना, एटॉमिक मास 56, ठीक है ना। Na Avogadro number और A edge length, edge length सवाल में दिया होगा तो ठीक है, नहीं दिया होगा तो रेडियस तो देगा, और रेडियस और एज लेंथ के रिलेशन से इसको निकाल लेंगे। I hope आज की वीडियो में जो भी मैंने सिखाया वो बात आपको समझ आई है। solid state में these were some of the important formulas that you have to keep in your mind, ठीक है ना। बाकी इसके अलावा जो कंपटीशन में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, आप जरा टाइप्स ऑफ आयनिक सॉलिड पढ़ लीजिएगा कंपटीशन में, rock salt structure, zinc sulphide structure, diamond structure, ठीक है ना, वुडजाइट स्ट्रक्चर, ये चीजें एक बार देख करके जाइएगा। Thank you.